दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि हम क्रेड ऐप से किस तरह हमारा CREDIT SCORE चेक कर सकते हैं। सबसे पहले हम अपना क्रेड ऐप को ऑन करेंगे। सिर्फ एक मिनट में आप यहाँ से अपना CREDIT SCORE चेक कर सकते हो, अपने कार्ड के बारे में देख सकते हो, स्टेटमेंट चेक कर सकते हो। हम जो सबसे लास्ट में मोर का ऑप्शन है हम उस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद हमें यहाँ सामने CREDIT SCORE दिखेगा, हम CREDIT SCORE पर चेक करेंगे। ये देखिए मेरा CREDIT SCORE सात सौ बयासी, जो कि काफ़ी अच्छा है। अब मैं आपको बताऊंगा कि मैंने कितने लोन लिए हैं, कितने क्लोज़ हुए, सब यहाँ से आपको पता चल जाएगा। हम व्यू रिपोर्ट पर क्लिक करेंगे। व्यू रिपोर्ट पर क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पर सारे हमारे जितने भी लोन हमने अभी तक लिए हैं और जो एक्टिव हैं वो उसके आगे एक्टिव लिखा होगा और जो बंद हो चुके हैं उसके आगे क्लोज़ लिखा होगा। आप आसानी से चेक कर सकते हैं इसको। यहाँ पर हर चीज़ आपको पूरी तरीके से दिखाई गई यहाँ पर। लेकिन आप यहाँ पर सिर्फ अपने लोन देख सकते हैं जो आपके एक्टिव हैं और क्लोज़ हो चुके हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपको इसकी एनओसी चाहिए जो क्लोज़ हो चुके हैं, तो उसके लिए आपको जिस बैंक से आपका लोन फाइनेंस है वहीं पर जाके आपको इसके लिए अप्लाई करना पड़ेगा। और हर तीस दिन के अंदर हम अपना CREDIT SCORE रिफ़्रेश करके चेक कर सकते हैं कि वो बढ़ा है या घटा है। अब मैं आपको दिखाऊंगा कि मेरा CREDIT SCORE बढ़ा है या घटा है। इस महीने मैंने अभी इसको रिफ़्रेश किया है, ये आप देख सकते हैं सिक्स पॉइंट मेरे यहाँ पर कम हुए हैं इस महीने में। तो आप भी बहुत आसानी से चेक कर सकते हैं। अगर आप क्रेडिट कार्ड यूज़र हैं और क्रेड ऐप चलाते हैं तो आप बहुत ही आसानी से ये सब चेक कर सकते हैं। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए।